हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो जीके नाइस एंड गुड मॉर्निंग तो फ्रेंड्स आज की दो बड़ी न्यूज है ल्टी ग्रेड रिजल्ट सहीत चैन बोर्ड के फसे परी नाम और यूपी पीस्टी में कुछ परिख्षाओं में मार्किंग लागू होगी तो यह बड़ी न प्रेंड्स वीडियो का एंड तक जरूर देखे यूपी पीस्टी वे चैन बोर्ड में फसे परी नाम पदों की तादाद है यानि पदों की संग्या उनन चस्सो इकसट परदेश की दो एहम सिखसक भरती दो भरती संस्थाओं में लंबे समय से लटकी है यह भी शहियों की दोनों सिखसक भरतीयों में रिजल्ट दो दो विश्चों के ही अटके हैं अल्टी ग्रेट की बात चल रहे हैं और यहाँ पर टीजटी पीजटी रिजल्ट दो आजास हो लेगी विश्चे भले ही दो हों लेकिन उनके पदों की तादात उननचा सो 161 है पदों की यह तपराप्त मादमिक कॉलीजों के लिए 1262 परवक्तव है 24-34 प्रेशिक्षित इसना तक सिखसक चैन 2016 की लिगित परिक्सा फरवरी यह मार्च 2019 में हुई चैन बोर्ड ने 25 अक्टबर को परवक्तव के 22 प्रेशिक्षित इसना तक के 24 विश्यों का परिणाम घोशित किया है इनमे 22,699 का चैन हुआ है जो इंटर्व्यू देंगे तब वे शिक्षक बनेंगे चैन बोर्ड ने टीजटी वे पीजटी में हिंदी वेकला विश्य का परिणा में भीता घोशित नहीं किया है दोनों पदों के दो विश्यों में 1674 पदों का पईना माना सेस है उधर राजगे मादमी कोलिशों में 10,768 पद एल्टी ग्रेट सिक्सक भरती चैन दो आजा ठारेगी लिगित परिक्सा उत्तर पदेश लोग से वायोग ने 29 जोलाई को कराई थी 15 विश्यों में से तेरे विश्यों का आ चुका है रिजल्ट अभी हिंदी वैसमाजी विज्ञान विश्य का पईनाम रुका हुआ है इन दोनों विश्यों में और से इसका सत्यपन चल रहा है दोनों संस्ताओं में दो भरतियों के दो विश्यों का पईनाम कब तक आएगा या इस प्रस्ट नहीं है इसमें दोनों भरतियां लटकी हुई है यूपी पीसी पर ही हमलावार एहम बात यह है कि यूपी पीसी ने इधर कहीं परिक्षाओं के परिणाम तेजी से दिये हैं अल्टी ग्रेट शिक्सक भरति में के भी लंबित रिजल्ट दिये हैं फिर भी पर्तियों के एक गुट के निशाने परसरी पी पीसी है वही चैन बोर्ड से वार्ता करके लोट आता है तो फ्रेंड्स यह था आपका यूपी पीसी वे चैन मार्किंग से पढ़ेगा जूजना तो यूपी पीसी को लेकर हैं पर बड़ी न्यूज है यूपी पेसी सीधी भरतियों में स्केर्णिंग परिक्सा अनुवार्य कर चुका है नई विग्यापन के तैत होने वाली सीधी भरतियों में स्केर्णिंग परिक्सा कराई जाएग कशनाथे परद्रशन कि अविम लैगों के लिए बुला लिया जाता था ऐसे में योग्यों होने के बावजूद कहिए अभ्यार्थी होने के बंचित रहा जा दे देगे छीजिदि भरतियर होती जहां पदों के एक अन्य निर्णे भी ले चुका है जिसके तहट सभी स्केंडिंग पर इक्सायों में माइनस मार्किंग भी लागू की गई है ऐसे में सीधी भरतियों में अब भ्यारतों के लिए आसान नहीं रहेगा माइनस मार्किंग के लिए काफी कड़ी मसक्कत यहां पर करनी होगी और इसमें माइनस मार्किंग का सामना भी करना होगा तो फ्रेंड्स यह न्यूज थी आपकी UPPSC को लेकर और बात करते हैं UPPSC में अल्टिक्रेट 6 अभरती के दो विश्यों की दोनों विश्यों को रेजल्ट का अभी तक कोई अपडेट नहीं है 26 तारीक को धर्णा पर्दसन होने वाला है तो जादे से जादे हमाँ पर आपने पहुंचना है ठीक है थैंक्स वर वाचिंग